सबसे पहले दोस्तों आप मेरी यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख लीजिए। अगर दोस्तों आपको यहाँ पर लोन नहीं मिल रहा है और भाई आप दोस्तों यहाँ पर आपको रिक्वायरमेंट है, आपको दोस्तों इमरजेंसी में पैसों की जरूरत हो चुकी है और भाई दोस्तों आप यहाँ पर ऐसी लोन एप्लीकेशन सर्च कर रहे हो जहां से दोस्तों आपको यहाँ पर इंस्टेंट के इंस्टेंट यानी कि पांच मिनट के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लोन मिल जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो और भाई आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए तीन लोन एप्लीकेशन ऐसे लेके आया हूं जो भाई दोस्तों आपको यहाँ पर पांच मिनट के अंदर अंदर आपको दोस्तों यहाँ पर लोन देने का काम कर रही है। लोन एप्लीकेशन बिल्कुल एकदम शानदार होने वाली है। लोन एप्लीकेशन दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल जेन्युइन होने वाली है। अगर भाई आपको यहाँ पर लोन की रिक्वायरमेंट है, आप दोस्तों यहाँ पर पांच हजार रुपए से लेके आप यहाँ पर एक लाख रुपए तक लोन लेना चाहते हो तो भाई आज की वीडियो और तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों आप ऊपर की साइड में यहाँ पर आप देख लीजिए एक लाख रुपए की लिमिट मिल चुकी है इस लोन एप्लीकेशन से। और भाई यहाँ पर जो ईएमआई होने वाली है इस लोन एप्लीकेशन की पाँच हजार छह सौ चालीस रुपए की यहाँ पर ईएमआई होने वाली है। भाई लोन एप्लीकेशन बिल्कुल एकदम शानदार होने वाली है। अगर भाई आपको यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, आप दोस्तों यहाँ पर पैसे लेना चाहते हो, आपको इमरजेंसी में पैसों की रिक्वायरमेंट आ चुकी है, तो भाई ये लोन एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट होने वाली है। अभी लोन एप्लीकेशन के बारे में आज की इस वीडियो में पूरी डिटेल आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। पूरी जानकारी दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसके लिए तो सिर्फ दोस्तों आपको एक ही काम करना है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको एक लाइक कर देना है, चैनल पर नए हो तो दोस्तों यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि भाई यहाँ पर ऐसा कंटेंट आपको हमारे चैनल पर मिलता रहता है। विदाउट टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों हम यहाँ पर पहले लोन एप्लीकेशन के बारे में, जो कि दोस्तों हमने यहाँ पर पहले नंबर पर रखी है। यहाँ पर दोस्तों लोन एप्लीकेशन आपको यहाँ पर इंस्टेंट के इंस्टेंट आपको यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड करवाती है। और भाई दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करती है, आपको यहाँ पर पचास हजार रुपए तक इंस्टेंट के इंस्टेंट आपको यहाँ पर लोन देने का काम करती है। जो दोस्तों इस लोन एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर टर्नओवर मिलने वाला है तीन महीने से लेकर दोस्तों आपको यहाँ पर बारह महीने तक दोस्तों आपको यहाँ पर टर्नओवर मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें इसकी यहाँ पर रीपेमेंट की, तो भाई यहाँ पर रीपेमेंट करना इसका बहुत ही आसान होने वाला है। और भाई यहाँ पर बात करें दोस्तों इसकी यहाँ पर रजिस्टर्ड एप्लीकेशन की, आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होने वाली है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और भाई यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होने वाली है, तो भाई दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर दोस्तों तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन में आपको कहीं पर भी दिक्कत आती है अप्लाई करने में, तो भाई तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन के बारे में स्टेप बाय स्टेप मैंने यहाँ पर सेकंड चैनल पर अपने आप बता रखा है, तो भाई दोस्तों आप यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आप वॉच कर सकते हो, वहां पर भी दोस्तों आप वीडियो वॉच कर सकते हो। मैं दोस्तों यहाँ पर आपको इस यहाँ पर एप्लीकेशन के बारे में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन जानकारी यहाँ पर शानदार होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों हम बात करें छह स्टेप आपको यहाँ पर इस लोन एप्लीकेशन के कंप्लीट करने होते हैं, जैसे कि आपके यहाँ पर बेसिक रजिस्ट्रेशन है, आपको एलिजिबिलिटी, उसके बाद user detail, employee detail, education detail, उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होते हैं, उसके बाद में जो भी आपकी लिमिट होती है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। ये तो रही दोस्तों यहाँ पर पहली लोन एप्लीकेशन। अब बात कर लेते हैं लोन एप्लीकेशन के यहाँ पर नाम के बारे में कि भाई एप्लीकेशन का यहाँ पर नाम क्या होने वाला है। आई टू आई यहाँ पर फंडिंग लोन एप्लीकेशन का यहाँ पर नाम होने वाला है, जैसे कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। प्ले स्टोर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सेकंड लोन एप्लीकेशन के बारे में, जो कि बहुत ही शानदार लोन एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है।
एक हज़ार रुपये से लेकर दोस्तों आपको यहाँ पर एक लाख रुपए तक आपको यहाँ पर इंस्टेंट के इंस्टेंट लोन प्रोवाइड करवा रही है और भाई यहाँ पर एक घंटे के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाती है। आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन होने वाली है। आपके सिर्फ दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर आपको यहाँ पर लोन प्रोवाइड करवा रही है, जैसे कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। सिंपल से इसमें आपको केवाईसी करवानी होती है। केवाईसी करवाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर लिमिट अप्रूव हो जाती है। लिमिट अप्रूव होने के बाद में दोस्तों आप उसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पर अपनी यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करोगे, अपनी यहाँ पर बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिलअप करनी होती है, जैसे कि आपका नेम, नंबर, आपका यहाँ पर कितनी रिक्वायरमेंट है, पैन कार्ड, विनय, आपका जो भी नाम होता है, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन होती है, जो बेसिक सी इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको कंप्लीट करनी है। आपको यहाँ पर लोन आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर किसी से भी आप यहाँ पर बीस हज़ार से प्लस इसके यहाँ पर हैप्पी कस्टमर हो चुके हैं। चौबीस घंटे में अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर आपकी लिमिट आपके बैंकों में ट्रांसफर हो जाती है। हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस इसका रहने वाला है। जैसे कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जैसे ही आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाती है उसके बाद में आपको यहाँ पर टर्नओवर आ जाता है, उसके बाद में आपकी ईएमआई आ जाती है। यहाँ पर आपको यहाँ पर ये दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर ये सभी सभी इसकी केवाईसी कंप्लीट करवानी होती है। जैसे कि आपको यहाँ पर एग्रीमेंट साइन करना होता है, आपकी लोकेशन, आपकी यहाँ पर केवाईसी, आपको यहाँ पर ई एच आपको कंप्लीट करना होता है। उसके बाद में सेविंग अकाउंट आपके पास में होना चाहिए। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक अपना एक सिग्नेचर करके उसको अपलोड करना होता है। आपकी लिमिट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। ये छः कंप्लीट करने के छः स्टेप कंप्लीट करने के बाद में आपकी जो लिमिट होती है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाती है। जैसे आपकी लिमिट होती है ट्रांसफर, आपके पास में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। इंटरफेस आने के बाद में दोस्तों आपकी लिमिट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो सकती है, उसको आप यूज कर सकते हो। बात कर लेते हैं दोस्तों हम यहाँ पर लोन एप्लीकेशन के बारे में। तो भाई यहाँ पर पचास हज़ार रुपये, पचास हज़ार से ज़्यादा इसके यहाँ पर डाउनलोड हो चुके हैं। शानदार लोन एप्लीकेशन है, आरबीआई और एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। Fastest loan application one lakh, यहाँ पर एप्लीकेशन का आप यहाँ पर नाम देख लीजिए। प्ले स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार दोस्तों इसमें अप्लाई अप्लाई करके जोड़ देखिए। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सेकंड, यहाँ पर थर्ड एप्लीकेशन के बारे में, जो कि लास्ट एप्लीकेशन होने वाली है और भी शानदार लोन एप्लीकेशन यहाँ पर होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड दिया जाता है, क्रेडिट लिमिट दी जाती है और भाई यहाँ पर पर्सनल लोन आपको यहाँ पर दिया जाता है। आपको दोस्तों यहाँ पर इस इस लोन एप्लीकेशन के माध्यम से आप दोस्तों यहाँ पर विदाउट क्रेडिट कार्ड के भी यहाँ पर कोई भी सामान आप यहाँ पर ईएमआई पर परचेज कर सकते हो। ये लोन एप्लीकेशन बहुत ही शानदार होने वाली है और भी चालीस हज़ार रुपये का आपको यहाँ पर लोन प्रोवाइड करवा रही है। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये की लिमिट मिली हुई है और भाई यहाँ पर पंद्रह सौ पचास रुपये की मेरी यहाँ पर processing fees जाने वाली है। अड़तीस हज़ार चार सौ पचास रुपये मेरे यहाँ पर बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने वाली है। यहाँ पर दोस्तों दो ट्रेन और मेरे को यहाँ पर मिल चुकी हैं, जैसे कि यहाँ पर तीन महीने या फिर पाँच महीने। वो आप दोस्तों यहाँ पर आपको डिसाइड करना है कि भाई आप यहाँ पर कितने महीनों को आप यहाँ पर टर्न रखना चाहते हो। मेरे केस में जैसे कि मैं यहाँ पर आठ महीने या फिर पाँच महीने जितने भी आप रखना चाहते हो वो आप कर सकते हो।
लोन एप्लीकेशन शानदार होने वाली है। एप्लीकेशन का मैं अभी आपको नाम बता देता हूँ। वन एक करोड़ से ज़्यादा इसके यहाँ पर डाउनलोड हो, हो चुके हैं, यानी कि इसके यूजर्स हो चुके हैं, जैसा कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और भाई यहाँ पर लोन एप्लीकेशन बहुत ही शानदार होने वाली है। Stamp buy now pay later application का यहाँ पर नाम होने वाला है। एक बार दोस्तों एप्लीकेशन में आप ट्राई करके जोड़ देखिए, तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन शानदार होने वाली है। अगर भाई तीनों की तीनों लोन एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर लोन नहीं मिलता है तो काफ़ी सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगी, वहाँ से भी जाके आप लोन एप्लीकेशन यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। और भाई वैसे दोस्तों तीनों के तीनों लोन एप्लीकेशन में आपको किसी न किसी लोन एप्लीकेशन में हंड्रेड परसेंट लोन मिल जाएगा। ये लोन एप्लीकेशन तो दोस्तों मैंने इनके बारे में आपको यहाँ पर बता दिया है। एक बार दोस्तों तीनों के तीनों लोन एप्लीकेशन में किसी न किसी लोन एप्लीकेशन में अप्लाई करके जोड़ देखिए, हो सकता है आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाए। ये तीनों लोन एप्लीकेशन ही मैंने आपको वहाँ पर बता दी है। आई होप ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए। अगर भाई अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक टेक केयर, बाय।